नमस्कार मित्रों, welcome to EduShetra history of India series का आज हमारा ट्वेंटियथ लेक्चर है। इस लेक्चर में हम Dravidian style of temple architecture के बारे में डिस्कस करेंगे। लास्ट लेक्चर में हमने नागरा स्टाइल के बारे में डिस्कस किया था, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं नागरा स्टाइल का development कैसे हुआ। साउथ इंडिया यानी कि south of the Krishna river जो temple architecture का development है वो सबसे पहले हमें पल्लवा रूलर महेंद्र वर्मन फर्स्ट के दौरान देखने को मिलता है। ऐसा नहीं है कि उसके पहले temples नहीं थे, लोग पूजा करते थे, मतलब नॉन परमानेंट temples थे, पर महेंद्र वर्मन ने फर्स्ट टाइम एक वेल डिफाइंड temple architecture की स्थापना करी। इसके बाद जो इसके जो सक्सेसिव पल्लवा रूलर्स थे उनके अंदर इसका development होता रहा और उसके बाद चोला रूलर्स ने इसको और इवॉल्व किया और उसके बाद फिर Vijayanagara rulers थे, उन्होंने फिर इसको और नई स्टाइल बनाई जिसको हम प्रोविडा स्टाइल बोलते हैं, मतलब एनहांस या इवॉल्व Dravidian Style जिसको बोलते हैं हम प्रोविडा स्टाइल। इसलिए हम बेसिकली जो Dravidian Style है इसको तीन पीरियड में डिवाइड कर सकते हैं। पहला है पल्लवा पीरियड, दूसरा है चोला पीरियड और तीसरा है Vijayanagara पीरियड। तो इसी तरीके से हम इस वीडियो में देखेंगे, तीनों पीरियड को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम features के बारे में देख लेते हैं। जो मेन features हैं fully developed Dravidian style of temple architecture के, उनके बारे में हम देख लेते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि जो Dravidian Style का जो शिखरा है वो पिरामिडल, पिरामिड इन शेप था। नॉर्थ इंडिया वाला था कर्वीलिनियर, ये है पिरामिड और इसको हम बोलते हैं विमाना। साउथ इंडिया की जो शिखर था, ये जो शिखर है इसको हम बोलते हैं विमाना। नेक्स्ट चीज, इसमें जो गेट है उसमें बहुत सारे गेट्स जुड़े, मतलब मेन गेट था, उसके अलावा छोटे छोटे गेट भी होते थे, उस गेट्स को बोलते थे गोपुरम। गोपुरम सेकंड फीचर है। तीसरा है इसका जो मंडप था जहां पर लोग इकट्ठा होते थे वो फ्लेट रूप था, यहाँ पर किसी प्रकार का शिखर नहीं है। तो फ्लेट रूप शिखरा हम सॉरी पिलर्ड हॉल हमें मिलता है जिसको मंडप बोलते हैं, वो है Dravidian Style में। नेक्स्ट है कि द्वारपाल की इमेजेस हमें गेट पे देखने को मिलती हैं। जो गर्भगृह को एंटर करते हैं उसके जो दोनों साइड, गेट पे दोनों साइड द्वारपाल, ह्यूमन बींग्स की इमेजेस है द्वारपाल, सिंपल सी बात है, मतलब हथियार लेके वो खड़े होते थे। तीसरी जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट फीचर है वो है कि जो साउथ इंडिया के जो temples हैं जिनको Dravidian style of temple architecture बोलते हैं, वो उनके चारों तरफ एक बाउंड्री वॉल होती थी, जबकि नॉर्थ इंडिया में किसी प्रकार की बाउंड्री वॉल नहीं होती थी। जबकि हमने देखा था कि नॉर्थ इंडिया के जो टेम्पल थे वो जनरली हाइट पे होते थे, साउथ इंडिया में ऐसा कोई रूल नहीं था, कुछ temples हाइट पे हैं, कुछ टेम्पल प्लेन में हैं। नेक्स्ट चीज़ है कि नॉर्थ इंडिया के टेम्पल हमें क्रूसीफॉर्म प्लान था उनका, मतलब क्रूसीफॉर्म उनकी डिजाइन थी, जबकि साउथ इंडिया के टेम्पल या तो स्क्वायर उनकी डिजाइन होती है या फिर उनका प्लान होता है रेक्टेंगुलर, यानी या तो या तो ऐसे स्क्वायर होगा या फिर इस तरीके से लंबे होंगे। दो ही स्टाइल में हमें देखने को मिलता है, और भी है पर majority majority of the temples are of square और रेक्टेंगुलर प्लान।
अब हम बात कर लेते हैं पल्लवा पीरियड के दौरान किस तरीके से Temple Architecture डेवलप हुआ। पल्लवा पीरियड के टेंपल को हम चार पार्ट में डिवाइड करते हैं। पहला है महिंद्रा स्टाइल, महेंद्र वर्मन के दौरान, दूसरा है महामल्ला स्टाइल नरसिम्हा वर्मन फर्स्ट के दौरान, दूसरी है राजसिम्हा स्टाइल नरसिम्हा वर्मन सेकंड के दौरान, तीसरी है, चौथा है नंदी वर्मन स्टाइल। इस तरीके से चार टाइम पीरियड में हम इसको डिवाइड करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं महा महेंद्र स्टाइल की। महेंद्र स्टाइल जो पल्लवा रूलर थे महेंद्र वर्मन फर्स्ट, उनके अंदर इसका development हुआ। ये जो टेम्पल्स है वो केव टेम्पल्स है, यानी कि केव टेम्पल्स मतलब के पत्थर के अंदर केव काट के बनाई गई थी टेम्पल्स की। तो इन टेम्पल्स के अंदर हमें इमेज इस तरीके से, ये जो देख रहे हो आप, ये आदि वराह केव है ममल्लपुरम की। यहाँ पर जो केव्स होती थी उनके अंदर गॉड्स और गॉडेसेस की इमेजेस काटी गई हैं। इसके बाद हम ये देख सकते हो आप महेंद्र वर्मन पीरियड के, महेंद्र वर्मन के दौरान की ये मंदन गपट्टू केव टेम्पल है। इस तरीके से अंदर केव है और अंदर ऐसा नहीं कि छोटा सा है, अंदर बहुत बड़ा हॉल होता था। वहाँ पर जो मॉन्क्स होते थे उनके बैठने के लिए जगह होती थी, इमेजेस कार्व आउट हैं, मतलब एक तरीके से पूरी पूरी तरह से डेवलप है। एंट्री छोटी दिख रही है पर अंदर बहुत बड़ा टेम्पल है। जो नेक्स्ट पीरियड है वो है नरसिम्हा वर्मन फर्स्ट का। नरसिम्हा वर्मन फर्स्ट के दौरान के जो पीरियड होता है उसकी जो स्टाइल है उसको महामल्ला भी बोलते हैं। असल में क्या है कि जो नरसिम्हा वर्मन फर्स्ट थे उनको महामल्ल की उपाधि प्राप्ति, इसलिए महामल्ला स्टाइल भी उनको, उनके जो उनका नाम है उनका महामल्ला भी नाम है। इनके दौरान जो सबसे इंपॉर्टेंट फीचर है वो है रथा टेम्पल्स। रथा टेम्पल इनके दौरान हमें देखने को मिलते हैं। अब रथा टेम्पल्स क्या है, ये स्पेलिंग गलत है टेम्पल की, थोड़ी सी हो गई मिसप्रिंट। हाँ, तो रथा टेम्पल्स जो हैं ये क्या है, ये बेसिकली जो आजकल जो रथ होते हैं ना उसी टाइप से रथ तरीके रथ बना के एक सिंगल बिग स्टोन से रथ को कार्व आउट किया गया था। हमें महाबलीपुरम में पांच रथा मिलते हैं, पंच रथास मिलते हैं, जो कि पंच पांडव के नाम से जाना। पहला है धर्मराज, दूसरा है भीम, तीसरा है अर्जुन, चौथा है द्रौपदी के नाम से और पांचवा है अपना नकुल और सहदेव का एक कॉमन रथ है। अब हम रथास के बारे में भी इमेजेस देख लेते हैं। पहली है ये है अपना धर्मराज का रथ। इस तरीके से एक सिंगल स्टोन था पहले इतना बड़ा, एक स्क्वायर शेप का या फिर क्यूब शेप का, उसके अंदर से इस रथ को काट दिया गया। ये रथ है, मतलब ऐसा लगता है जैसे इसको खींचने के लिए भी जगह थी इधर पहले, तो ये अब तो टूट गया है। इस तरीके से यहाँ रख खींच के कोई खींच रहा है उसके लिए भी यहाँ पर बनाया गया था। ये है अपना भीम रथ, ये भी वहीं पे महाबलीपुरम में ही है। ये है अपना अर्जुना एंड द्रौपदी रथ, ये अर्जुन का रथ है और ये है द्रौपदी का रथ, और ये है अपना नकुल और सहदेव का रथ। इसलिए हमें याद रखना है, इसमें मेन चीज़ जो याद रखनी है आपको, रथा वथा कहाँ है क्या नहीं है वो हमें इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ याद रखनी है वो है कि रथा टेम्पल का development कराया था नरसिम्हा वर्मन फर्स्ट ने, जो कि पल्लव रूलर थे। मेन जो पॉइंट है वो ये है।
नेक्स्ट है अपनी राजसिम्हा स्टाइल, जो नरसिम्हा वर्मन सेकंड पल्लव रूलर थे उनके दौरान इसका development हुआ। First time Narasimha Varman second के दौरान हमें फ्री स्टैंडिंग स्ट्रक्चरल टेम्पल देखने को मिले, यानी रॉक से नहीं बनाए गए, इस मतलब ये बड़े हुए रॉक से काट के नहीं बनाए गए, बल्कि इंडिपेंडेंट स्टोन्स, ब्रिक्स या मेटल को जोड़ के मंदिर बनाए गए, जिसको हम बोलते हैं Dravidian style of temple architecture. यानी कि Dravidian style of temple architecture का उदय राजसिम्हा या फिर नरसिम्हा वर्मन सेकंड के दौरान हुआ। इस दौरान परंतु केवल तीन ही फीचर थे, मतलब तीन ही एलिमेंट टेम्पल में हुआ करते थे। पहला है गर्भगृह, दूसरा है विमाना और तीसरा है मंडप। इस दौरान जो पेरिफेरल वाल होती थी मंदिर के चारों तरफ वो नहीं थी। दूसरा गोपुरम भी इस दौरान नहीं थे, गोपुरम ऐड किए गए थे नेक्स्ट टाइम में, जो हम बात करेंगे आगे। चोला पीरियड के दौरान गोपुरम ऐड किए गए थे। यह है राम सिम्हा स्टाइल का कैलाशनाथ टेम्पल जो कि कांचीपुरम में है। आप देख सकते हो यहाँ पर ये शिखर है जिसको विमाना बोलते हैं और ये मंडप है उसका। ये है अपना शोर टेम्पल। शोर टेम्पल बहुत इंपॉर्टेंट है महाबलीपुरम का। शोर टेम्पल याद रखना है, ये पता होना चाहिए कि शोर टेम्पल महाबलीपुरम में ना कि कांचीपुरम में, कंफ्यूज हो सकते हैं आप। नेक्स्ट है अपना नंदीवर्मन स्टाइल। नंदीवर्मन स्टाइल के जो टेम्पल है वो बेसिकली साइज उनकी बहुत छोटी हो गई, मतलब relative to Rajasimha style. Rajasimha के दौरान थोड़े टेम्पल्स बड़े हुआ करते थे और जो नंदीवर्मन के टाइम के जो टेम्पल्स थे वो छोटे हो गए, यानी कि इससे पता लगता है कि जो पल्लवा पल्लवा जो रूलर्स थे उनकी जो पावर थी वो कम हो गई थी। अब हम बात करते हैं चोला पीरियड के टेम्पल की। चोला पीरियड के दौरान हमें fully developed mature Dravidian style देखने को मिलती है। इस दौरान सबसे ज़्यादा टेम्पल 2300 टेम्पल बनाए गए थे चोला रूलर्स के दौरान पूरे साउथ इंडिया में, यानी कि कृष्णा के नीचे कावेरी वाले डेल्टा में। इसमें इस टाइम में तीन इंपॉर्टेंट फीचर्स थे जो जुड़ गए थे। पहला है कि जो विमान था, विमाना जो था उसकी हाइट बहुत ज़्यादा बढ़ा बढ़ा दी गई थी चोला रूलर्स के दौरान। ये हाइट बढ़ाने का रीज़न था कि क्या होता था कि जितनी बड़ी हाइट होती थी टेम्पल के विमान की, उससे पता लगता था कि ये जो राजा है इसकी पावर बहुत ज़्यादा है, तो वो दिखाने के लिए विमाना को बढ़ा दिया गया था। नेक्स्ट चीज़ है कि बहुत सारे सब्सिडरी स्ट्रक्चर्स जुड़ गए थे, बहुत सारे मतलब मेन टेम्पल के अलावा बहुत सारे छोटे छोटे स्ट्रक्चर्स भी जुड़ गए थे। और उन स्ट्रक्चर में क्या क्या था, उस स्ट्रक्चर्स में जो किंग और क्वीन होता हुआ करते थे उनकी इमेजेस की पूजा की जाती थी, वो जो सब्सिडरी स्ट्रक्चर हुआ करते थे। तीसरा चीज़ पेरिफेरल वाल, जिसको हम गोपुरम बोलते हैं, पेरिफेरल वाल पहले चारों तरफ जो वाल होती है, दूसरा है गेटवे, इन दोनों को भी इस टाइम में ऐड किया गया था। सबसे इंपॉर्टेंट जो टेम्पल है चोला पड़का वो है बृहदेश्वर टेम्पल, जो कि किंग राजराज वन ने बनवाया था थंजौर में। ये है अपना बृहदेश्वर टेम्पल थंजौर का। इसका विमाना बहुत ऊंचा है, अराउंड वन सेवेंटी फीट का है, ऐसा कुछ है। ये इतना बड़ा इसका मंडप है, देख सकते हो आप। इधर इधर की साइड इधर इमेज में नहीं आ रहा, बहुत बड़ा इसका गोपुरम भी है, बहुत बड़ा गोपुरम है। ये है अपना चोला पीड़ का एरा एरातेश्वर टेम्पल जो कि थंजौर में है। ऐसा लगता है जैसे रथ के ऊपर इस पहिए लगा रखे हैं, इस तरीके से इसमें दिखा रखा है। ये है अब हम बात कर लेते हैं Vijayanagara पीरियड के दौरान। Vijayanagara पीरियड के दौरान किस तरीके से टेम्पल डेवलप हुआ।
इस दौरान विजयनगरा रूलर्स के दौरान बहुत सारे temples में न्यू एलिमेंट्स जोड़ दिए गए। पहली चीज़ जो जुड़ा गई वो है कि जो चीफ गॉड और गॉडेस होते होते थे उनके रहने के लिए दो स्ट्रक्चर बना दिए गए। एक तो मेन टेंपल होता था, उसके अंदर तो चीफ गॉड रहते थे, उसके अलावा एक साइड में एक दूसरा छोटा सा स्ट्रक्चर भी जोड़ दिया गया जिसको हम अम्मान श्राइन बोलते हैं। इस अम्मान श्राइन में चीफ गॉडेस रहा करती थी, उनकी मतलब यानी कि उनकी जो इमेज है वो उसमें स्टेब्लिश प्रतिष्ठा प्रतिष्ठापित रहती थी। इसके अलावा दूसरा है कल्याण मंडप। इस पर UPSC ने क्वेश्चन पूछ रखा है, Kalyan Mandap is related to which dynasty, तो विजयनगर था, पता है। कल्याण मंडप क्या था कि बेसिकली जो चीफ गॉड और गॉडेस होते थे उनके सेरिमोनियल यूनियन, कल्याण मंडप साउथ इंडिया में बोलते हैं, मतलब एक तरह से जो फेरे जहाँ पे फेरे पड़ते हैं अपने नॉर्थ इंडिया में, वो मंडप है ये। तो कल्याण मंडप जो है वहाँ पर जो चीफ गॉड होते थे, जो मेन टेंपल में रहते थे, और चीफ गॉडेस, उन दोनों की इमेजेस को लाया जाता था। कब लाते थे? जो अपने विंटर के जो नवरात्र आते हैं ना, उनकी पहली दिन को, मतलब प्रथम दिन लाते थे, और महानवमी के दिन उनको वापस अपने अपने टेंपल में शिफ्ट कर देते थे। दूसरा है वसंत मंडप। वसंत मंडप जो है ये बेसिकली ये एक थाउजेंड पिलर हॉल है, मतलब जो टेंपल होता था उसके अंदर एक थाउजेंड पिलर हॉल बनाए जाते थे विजयनगर रूलर्स के दौरान के द्वारा, जिसको हम वसंत मंडप बोलते थे। मतलब अगर UPSC पूछ ले कि Vasant Mandap in temple architecture related to what, what is it means, what does it mean, तो पता होना चाहिए कि ये थाउजेंड पिलर हॉल को बोलते थे, जो कि जो डिवोटीज होते थे उनके गैदरिंग के लिए बनाया गया था। एक और इंपॉर्टेंट फीचर है कि जो गेटवेज थे किसके, विजयनगरा पीरियड के, वो बहुत ही ज़्यादा मैसिव, यानी कि बहुत ज़्यादा उनकी हाइट बढ़ा दी गई थी, और इन गोपुरम को बोलते हैं राया गोपुरम। हमने देखा था चोला पीरियड के दौरान विमाना की हाइट बढ़ी थी और विजयनगर रूलर्स के दौरान गेटवे की हाइट बढ़ेगी, जिसको राया गोपुरम बोलते हैं। और जो ये इवोल्व फॉर्म है, जो नए नए एलिमेंट, जो Dravidian Style में जो नए एलिमेंट जुड़े और जो evolve form of Dravidian Style develop हुई, इसको हम Dravida style of temple architecture बोलते हैं। यानी कंफ्यूज नहीं होना, प्रोविडा भी एक Dravidian Style ही है। कभी कंफ्यूज हो जाओ एग्जाम में अलग अगर टर्म आ जाए तो होता है, अपन को देखा नहीं होता है तो हो जाता है कंफ्यूज। सबसे इंपॉर्टेंट टेम्पल है हजारा टेम्पल, जो कि कृष्ण देव राय सबसे इंपॉर्टेंट रूलर थे विजयनगरा के, उनके द्वारा बनवाया गया था। ये है विजयनगर का हजारा टेम्पल, हजारा रामा टेम्पल, जो कि हम्पी में, हम्पी जो है ये तुंगभद्र नदी के किनारे में है, ये याद रखना हमको। ये है अपना कल्याण मंडप, देख सकते कितना खूबसूरत कल्याण मंडप है जो कि विजयनगरा रूलर्स के दौरान बनाया जाता था। ये है वसंत मंडप, थाउजेंड पिलर हॉल, ये देखिए किस तरीके से पिलर है और इस तरीके से लोग इकट्ठे हो सकते थे। ये मीनाक्षी टेम्पल है जो विजयनगरा रूलर्स ने बनाया था बहुत ही लेट बाद में, बिल्कुल उनका जब डायनेस्टी खत्म होने वाली थी उस टाइम पे। ये है अपना विरूपाक्ष टेम्पल जो भी हम्पी में है। आप कंफ्यूज मत होना, एक जो विरूपाक्ष टेम्पल है वो अपना वहां पर भी है, क्या बोलते हैं, पत्तदकल में भी, जो हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे जब Vesara style of temple architecture discuss करेंगे, उससे कंफ्यूज नहीं करना है इसको, ये अलग है वो अलग है। तो ये हम्पी वाला जो विरूपाक्ष टेम्पल है ये विजयनगर विजयनगरा रूलर्स ने बनवाया था, जबकि वो जो पत्तदकल वाला है वो बनवाया था चालुक्यन रूलर्स ने, जो हम अगले लेक्चर में डिस्कस करेंगे।
ये है अपना लेपाक्षी टेम्पल। लेपाक्षी का मतलब होता है बर्ड, तो ये ले पक्षी। यहाँ पर जो सबसे इंपॉर्टेंट जो अट्रैक्शन है वो ये है हैंगिंग पिलर। हैंगिंग पिलर जहाँ पर ये इस तरह ऐसा लगता है कि जो ये पिलर है ये ऊपर लटका हुआ है, नीचे से आप कपड़ा वपड़ा कुछ भी आ, इसके नीचे से निकाल सकते हो। तो हैंगिंग पिलर फीचर है लेपाक्षी टेम्पल का, ये याद रखना है हमें। तो इस तरीके से हमने देख लिया Dravidian style of temple architecture के बेसिक फीचर्स, किस किस तरह से Pallavas रूलर के दौरान, उसके बाद द्रविडियन चोला रूलर्स के दौरान, उसके बाद Vijayanagara rulers के दौरान किस किस तरीके से Dravidian Style का development हुआ, evolution हुआ, वो हम सब चीज़ें हमने इस लेक्चर में देख ली हैं। सारे बेसिक चीज़ें हमने देख ली हैं। इसके अलावा आप और भी जो temples हैं उनके बारे में देख सकते हो गूगल में जाके और सर्च मार के, जो न्यूज़ में रहते हैं टेम्पल। बाकी बेसिक इस लेक्चर से आपके सारे क्लियर हो जाएंगे। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.